कक्षा 12वीं के स्टूडेंट्स के लिए हम पिछले तीन वीडियोस में जो कि आपके बायोलॉजी के थे, आपके दो अंकीय तीन अंकीय, है ना, दो वीडियोस शायद मैंने अपलोड किए हैं बायोलॉजी के, तो उनके हम इंपॉर्टेंट दो अंकीय और तीन अंकीय कंप्लीट कर चुके हैं आपकी त्रैमासिक के लिए। ये रहा आपका सिलेबस, तो हम दो अंकीय तो देख ही चुके थे और तीन अंक के जो क्वेश्चन आपके बनने थे वो भी कंप्लीट कर चुके थे। इस वीडियो में हमें चार अंक के आपके क्वेश्चन देखने थे, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, है ना, डीएनए अंगुली छापन पर टिप्पणी लिखिए। तो पूरा यहाँ पे आंसर आपको दिया गया है, साथ ही आप इसका आंसर भी देख सकते हैं। यह तकनीक व्यक्तियों में डीएनए स्तर पर पाई जाने वाली विभिन्नताओं की पहचान करने की एक तकनीक है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग इसमें किन्हीं दो व्यक्तियों के डीएनए अनुक्रमों की तुलना करने का एक त्वरित, सरल, प्रमाणिक व विश्वसनीय उपाय है, है ना। तो किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच में डीएनए अनुक्रमों की तुलना, है ना, करने के लिए एक उपाय है, एक तकनीक है। सिद्धांत व्यक्तियों में वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट के रूप में पाई जाने वाली आनुवंशिक बहुरूपता का विश्लेषण ही इस तकनीक का आधार है। ये रहेगा आपका डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का परिचय, और इसके आगे हम इसके टेक्निक के जो पद होते हैं उन्हें देख सकते हैं। डीएनए को पृथक करना, इसके कार्य ही समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, वाटसन एवं क्रिक का द्विकुंडलित मॉडल नामांकित चित्र सहित बताइए। तो यहाँ पे वाटसन एवं क्रिक ने डीएनए मॉडल दिया था, देख सकते हैं। आपको ये पॉइंट याद रखना है, है ना। डीएनए मॉडल किसने प्रस्तुत किया? वाटसन एवं क्रिक नामक दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने। डीएनए अणु दो अवलयों का बना होता है जो एक अक्ष के चारों ओर सर्पिलाकार क्रम में कुंडलित रहते हैं। दोनों श्रृंखलाएं विपरीत दिशा में कुंडलित होती हैं। ये रहा इसका नामांकित चित्र, देख सकते हैं। तो आपका ये रहेगा क्वेश्चन, डीएनए की संरचना, वाटसन एवं क्रिक का मॉडल। अगला क्वेश्चन है आपका, डीएनए तथा आरएनए में कोई चार अंतर लिखिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे अंतर आपको बताए गए हैं, ये अंतर आप जरूर से याद रख लेंगे। आठ अंतर इसमें दिए गए हैं, आपको तीन चार पाँच याद कर लेना है, बस पाँच, है ना, चार आसानी से बन जाएंगे। डार्विन बात क्या है, विस्तृत समझाई, विकास नामक जो चैप्टर है आपका उससे है ये क्वेश्चन। डार्विन ने बताया कि अनुकूल और लाभदायक विभिन्नताओं के कारण ही जीव अपने आप को वातावरण के अनुकूल सफलतापूर्वक ढालने के योग्य होता है। ये रहेंगे आपके इसके आंसर, देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, जो आपके पिछले वीडियोस थे जिसमें तीन अंकी और दो अंकी क्वेश्चन बताए हैं, जाकर के देख लीजिएगा, पिछले क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। लॉन्ग क्वेश्चन है ये, लॉन्ग क्वेश्चन ए हैं क्योंकि चार अंकीय हैं, है ना। मनुष्य में लिंग निर्धारण को की क्रिया को समझाइए, तो ये रहेगा उसका डायग्राम और ये रहेगी उसकी थ्योरी। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा आपको बताया गया है। तो याद रखें इन सभी क्वेश्चंस को, मोस्ट इंपोर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए। निषेचन किसे कहते हैं, पुष्पीय पादपों में निषेचन को समझाइए। देख सकते हैं निषेचन के दौरान पराग नलिका का जो मार्ग होता है इस प्रकार से इसको दर्शाएंगे आप।
ये रहा। अगला क्वेश्चन है आपका, नर युग्मकोद्भिद एवं मादा युग्मकोद्भिद में अंतर लिखिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे आंसर दिया गया है आपको, पांच अंतर दिए गए हैं, ये कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ तक आपके सभी चार अंकीय क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। तो पिछले वीडियोस में हमने जो आपके यानी कि जो पिछले वीडियोस हैं तीन अंक और दो अंक के क्वेश्चन कंप्लीट करे थे, ये रहे आपके तीन अंक के देखिए, तो वो वीडियोस जा कर के देख लीजिए, और दो अंक के भी है ना, तो जा कर के देख लीजिए ताकि आपको दो अंक और तीन अंक के क्वेश्चन भी मिल जाएँ। और अभी अभी हमने केमिस्ट्री का वीडियो अपलोड किया है, वो भी जाकर के देख लीजिए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए गए हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।